हेलो दोस्तों, स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा बूटस्ट्रैप कोड से रिलेटेड 52 tutorial है और इस वीडियो में आप बूटस्ट्रैप का टोस्ट प्लगइन सीखने वाले हैं। तो ये पहले देखते हैं कि टोस्ट प्लगइन एक्चुअल में कहते किसे हैं। यहाँ देखिए वेब ब्राउजर के अंदर मैंने अपना एक डेमो पेज ओपन किया है जहां पर मैंने टोस्ट प्लगइन का यूज किया है। अब यहाँ देखिए जैसे मैं इस बटन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर हमारे पास एक अलर्ट बॉक्स जैसा एक बॉक्स खुल जाता है जिसे हम बोलते हैं टोस्ट बॉक्स। इसके अंदर एक हेडिंग हम डाल सकते हैं, ये इसका हेडर पार्ट होता है। यहाँ पर देखिए क्रॉस का बटन भी है, यहाँ पर हम टाइमिंग वगैरह शो कर सकते हैं, कुछ भी शो करना चाहें वो कर सकते हैं। और इसके बाद आता है इसका मेन बॉडी का पार्ट, जहाँ पर हम कोई भी मैसेज यहाँ पे डिस्प्ले कर सकते हैं। देखिए इसी से मिलता जुलता हमने पहले भी एक वीडियो कवर किया था जिसके मैंने अंदर अलर्ट प्लगइन के बारे में आपको बताया था, मगर इसमें मतलब कि जो हमारे पास यहाँ पे टोस्ट प्लगइन है इसमें और अलर्ट प्लगइन के अंदर डिफरेंस है। जो हमारे पास यहाँ पे टोस्ट प्लगइन होता है इसका बेसिकली हम जो यूज करते हैं वो करते हैं नोटिफिकेशंस के लिए। जैसे आप मोबाइल पे नोटिफिकेशंस देखते हैं, अलग अलग सॉफ्टवेयर्स की आपको नोटिफिकेशन आती रहती है। इसी तरह अगर आपने वेबसाइट पे कोई ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन देनी है कस्टमर को या जो भी वेबसाइट का विजिटर है उसके लिए हम इसका यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे कोई जरूरी नहीं है, जैसे मैंने यहाँ पर आपको बटन के क्लिक पर इसे ओपन करके दिखाया, हम इसे ऑटोमेटिकली भी ओपन कर सकते हैं पीएचपी और एजेक्स की हेल्प से। बस यहाँ पे हमारे को बूटस्ट्रैप के अंदर इसकी सीएसएस वगैरह मिल जाती है और इसको डायनेमिक कैसे शो करना है उसकी jQuery की प्लगइन के कुछ ऑप्शंस मिल जाती हैं। तो आइए शुरू करते हैं इसका प्रैक्टिकल। तो यहाँ पर देखिए अगर आप इस तरीके का टोस्ट अपने वेब पेज के अंदर शो करना चाहते हैं डायनामिकली या कैसी भी, तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर दो जेएस की फाइल्स को इंक्लूड करना पड़ेगा। सबसे पहली जो फाइल है वो है jQuery.js file और उसके बाद जो दूसरी फाइल है वो है bootstrap.js file. और उसके बाद बात आती है टोस्ट की html की। तो देखिए अगर आप जब भी टोस्ट बनाना चाहेंगे तो उसके लिए सबसे पहले आपको एक डिव लेना है और उस पर क्लास लगानी है बूटस्ट्रैप की टोस्ट। और इस क्लास को लगाने से होगा क्या, बेसिकली आपके पास जो डिव आ रहा है उस पर एक ग्रे कलर का बॉर्डर आ जाएगा जिसमें राउंडनेस होगी कॉर्नर्स में, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं उसका बैकग्राउंड कलर व्हाइट भी हो जाएगा। अब इसके अंदर कंटेंट की अगर बात करें तो उसके लिए आपको दो अलग अलग डिव लेने हैं। सबसे पहला जो ऊपर वाला डिव है उस पर आपको क्लास लगानी है टोस्ट हेडर, जिसके अंदर आप हेडिंग वगैरह या क्रॉस का बटन वगैरह शो कर सकते हैं। और इसके बाद आती है इसकी मेन पार्ट बॉडी की, तो उस पर हम एक क्लास लगाएंगे टोस्ट हाइफन बॉडी। तो बेसिकली तीन ही क्लासेस हैं इसमें, टोस्ट जो पेरेंट क्लास रहेगी और उसके अंदर है टोस्ट हेडर, फिर उसके बाद टोस्ट बॉडी। तो आइए इसका प्रैक्टिकल शुरू करते हैं और देखते हैं कि हम इस तरीके के टोस्ट को कैसे अपने वेब पेज के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए वेब एडिटर के अंदर मैंने अपना एक पेज बना लिया जिसका नाम मैंने रखा है टोस्ट डॉट एच टी एम एल और इसके हेड टैग के अंदर मैंने अपना मेटा टैग लिया एक व्यू पोर्ट नाम से, और उससे नीचे यहाँ पर मैंने बूटस्ट्रैप की सीएसएस वाली फाइल को इंक्लूड किया। और जैसा कि मैंने आपको बताया टोस्ट के लिए हमारे को दो जेएस की फाइल चाहिए, तो यहाँ पर मैंने उनको इंक्लूड भी किया है jQuery.js और बूटस्ट्रैप की जेएस फाइल।
और जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं बॉडी टैग के अंदर मैंने एक डिव लिया कंटेनर और उसके नीचे एक हेडिंग दी है जिसको मैंने टेक्स्ट लाइन सेंटर किया हुआ है, और उससे नीचे एक डिव है जिसपे मैंने क्लास लगाई है रो, जिसको वाई एक्सिस में पैडिंग भी दे रखी है, और उसके अंदर एक फुल विड्थ का एक कॉलम बनाया है। अब यहाँ पर मैं आपको टोस्ट को क्रिएट करके दिखाता हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले एक डिव लेना और उस पर क्लास लगानी है टोस्ट। ये देखिए, अब इसके अंदर मेरे को दो ही पार्ट चाहिए, एक है टोस्ट का हेडर और एक है टोस्ट की बॉडी। तो उसके लिए हेडर के लिए हम यहाँ पे एक डिव ले रहे हैं जिसपे मैं क्लास लगा रहा हूँ टोस्ट हेडर। ये देखिए, अब इसके अंदर मेरे को हेडिंग वगैरह देनी है, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, बोल्ड वगैरह या स्ट्रॉन्ग टैग ले सकता हूँ। तो मैं बोल्ड टैग ले रहा हूँ और इसके अंदर कुछ भी लिख देता हूँ, जैसे बूटस्ट्रैप टोस्ट, और यहाँ पर इसको मार्जिन ऑटो देता हूँ राइट साइड से। तो उसके लिए क्लास मैं लगा रहा हूँ बूटस्ट्रैप की एम आर हाइफन ऑटो। अब इस हेडिंग के साथ मैं यहाँ पर कोई इमेज वगैरह भी शो कर सकता हूँ। तो देखिए, मैं एक छोटी सी इमेज भी आपको लगा के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इमेज टैग लिया। अब हमारे पास यहाँ पे एक इमेज पड़ी है ऑलरेडी। यहाँ देखिए हमारा इमेजेस नाम का फोल्डर है और इसके अंदर एक इमेज रखी हुई है bootstrap hyphen logo dot S V G. तो इसी को मैं यहाँ यूज़ करने वाला हूँ। ये देखिए, और इसकी जो मैं हाइट या विड्थ है उसको भी सेट कर देता हूँ, क्योंकि इमेज जो है एस वी जी इमेज है और काफ़ी बड़ी इमेज है। तो यहाँ पर मैं इसका साइज रख रहा हूँ जैसे ट्वेंटी पिक्सल, तो हाइट भी ऑटोमेटिकली उसके अकॉर्डिंग सेट हो जाएगी यहाँ पर। अब जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं जो हेडिंग है उसको मैंने मार्जिन राइट ऑटो दिया है। इसका मतलब जो इसके राइट साइड में जो भी चीज़ आएगी वो बिल्कुल राइट में चली जाएगी। तो यहाँ पर मैं क्रॉस का एक बटन लगाना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं पहले बटन टैग ले लेता हूँ और इस बटन पे मैं यहाँ पर एक क्लास लगा दूंगा बूटस्ट्रैप की क्लोज। और यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि जब भी मैं इस बटन पे क्लिक करूँ तो हमारा जो ये टोस्ट है वो क्लोज हो जाए। तो उसके लिए मेरे को यहाँ पर एक डाटा एट्रीब्यूट लेना है, डाटा हाइफन डिसमिस, और इसकी वैल्यू देनी है टोस्ट। मतलब कि जब भी मैं इस पर क्लिक करूंगा तो ये टोस्ट नाम का जो भी हमारा डिव होगा वो ये टोटली क्लोज हो जाएगा। अब इसके अंदर मेरे को क्रॉस का बटन भी दिखाना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पर स्पैन टैग ले रहा हूँ और यहाँ पर मैं क्रॉस के लिए एक एंटिटी कोड ले लूंगा जिसको हम कहते हैं टाइम्स। HTML के अंदर बहुत सारे एंटिटी कोड्स होते हैं जो आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं HTML entity codes लिखकर। तो वहीं से मैंने क्रॉस के लिए जो एंटिटी कोड होता है टाइम्स करके उसको यहाँ पे लिखा है। आप यहाँ पे कोई क्रॉस की इमेज वगैरह भी लगा सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर मैं क्या करना चाहता हूँ, जैसे ये बॉडी जो हेडर है इसका ये खत्म होगा, इसके बाद हम काम करेंगे टोस्ट की बॉडी पे। तो उसके लिए मैं एक डिव ले लेता हूँ और उस पर क्लास लगा रहा हूँ टोस्ट बॉडी, और इसके अंदर हम कोई भी मैसेज लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं लॉरम टेन वर्ड्स का एक पैराग्राफ लिख रहा हूँ, ये देखिए। तो ये हमारा जो टोस्ट का टोटल काम है कंप्लीट हो चुका है। और अगर मैं अब इसे ब्राउजर के अंदर जाके चेक करूंगा तो ये वहां पर शो नहीं होगा। इसको शो करने के लिए भी हमारे को एक अलग से क्लास यूज करनी पड़ती है शो।
तो देखिए यहाँ पर वो क्लास लगानी है मेरे को टोस्ट के साथ ही शो। ये क्लास आपको सिर्फ तभी लगानी है अगर आप चाहते हैं कि जैसे मैं पेज को रिफ्रेश करूं और आपका टोस्ट जो है शो होने लग जाए, उसी के लिए आपको ये क्लास लगानी है। अगर आप किसी बटन के क्लिक पर टोस्ट को शो करना चाहते हैं तो इस क्लास को लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो देखिए मैंने यहाँ पर फाइल को सेव किया और यहाँ पर आकर पेज को रिफ्रेश किया। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारा जो टोस्ट है वो ओपन हो चुका है। यहाँ पे ये देखिए यहाँ पर इसका मैसेज आ रहा है, ये हेडर आ रहा है, ये इमेज और जो इसकी हेडिंग है वो आपस में चिपक रहे हैं। तो मेरे को यहाँ पर थोड़ा सा मार्जिन देना पड़ेगा इन दोनों के बीच में, और मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए ये ऑटोमेटिकली बंद नहीं हो रहा। इसको क्लोज करने के लिए मेरे को यहाँ पर jQuery का एक पार्ट यूज़ करना पड़ेगा, मैं भी आपको करके दिखाता हूँ। उससे पहले मैं यहाँ पर एक थोड़ा सा मार्जिन देता हूँ और यहाँ पर मैं एक आपको एक चीज़ और भी बताना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पर हम कुछ और भी टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं क्रॉस बटन के साथ, उसको भी मैं आपको ऐड करके दिखाता हूँ। तो देखिए सबसे पहले जो मैंने ये इमेज लगाई है, यहाँ पर मैं इससे पहले यहाँ पर क्लास लगा देता हूँ। सबसे पहली जो हमारे पास यहाँ पे क्लास है वो है राउंडेड। इसको लगाने से जो इसके कॉर्नर्स हैं उसमें थोड़ी सी राउंडनेस आ जाएगी और इसके साथ में मैं इसको मार्जिन राइट देना चाहता हूँ, मार्जिन राइट टू। तो ये मैंने मार्जिन दे दी यहाँ पर। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि क्रॉस बटन के साथ यहाँ पर हम कोई टेक्स्ट वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, मैं आपको दे के दिखाता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर टाइम शो करना चाहता हूँ कुछ भी, तो उसके लिए मैं यहाँ पर स्मॉल टैग ले रहा हूँ html का। आप स्पैन टैग वगैरह भी ले सकते हैं और इसके अंदर कुछ भी लिख देता हूँ, जैसे वन सेकेंड अगो, मतलब कि जो ये जब भी यूज़र इस पर क्लिक करेगा तो उसको मैसेज आ जाएगा कि एक सेकेंड पहले ही ओपन हुआ। बेसिकली हम इसे डायनेमिक बनाते हैं जावास्क्रिप्ट की हेल्प से। और यहाँ पर हम बूटस्ट्रैप की क्लास लगाने वाले हैं जिसका नाम है टेक्स्ट म्यूटेड। इस क्लास को देने से बेसिकली जो टेक्स्ट का कलर है वो थोड़ा सा ग्रेइश हो जाएगा। अब जो ये बटन आ रहा है ये दोनों आपस में चिपक जाएंगे। उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसमें थोड़ा सा मार्जिन दे देता हूँ। तो मार्जिन लेफ्ट ले रहा हूँ एम एल हाइफन टू, ये देखिए तो ये हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। और लास्ट में जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया था कि क्लोज बटन पे क्लिक करने पे क्लोज नहीं हो रहा, तो उसके लिए भी हमारे को छोटी सी एक स्क्रिप्ट लिखनी पड़ेगी, मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ गया और यहाँ पर सबसे पहले मैं jQuery का एक बेसिक कोड स्टार्ट कर लेता हूँ, उसका सिलेक्टर बना के। तो इसके अंदर सबसे पहले मेरे को टारगेट करना अपना टोस्ट नाम का जो हमारा ये प्लगइन है, पूरा डिव है इसको। तो ये क्लास को ही मैं यहाँ पर सिलेक्टर बना लेता हूँ और यहाँ पर मेरे को प्लगइन का नाम लिखना जिसका नाम ही है टोस्ट। ये देखिए अब ऐसा करने से क्या होगा, ये प्लगइन की जो जेएस है वो इस वाले डिव के साथ अटैच हो जाएगी और जब भी मैं क्लोज का बटन पे क्लिक करूंगा तो ये क्लोज भी होने लगेगा। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ का पेज को रिफ्रेश, ये देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं टाइम भी आ गया और यहाँ पे गैप भी आ चुका है। अब मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ तो देखिए क्लोज भी हो गया। मैं दोबारा से पेज को रिफ्रेश करता हूँ ये देखिए, तो अभी हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, जो हमने यहाँ पर टोस्ट प्लगइन लगाया इसको लगाया कंटेनर के अंदर, तभी ये यहाँ नजर आ रहा है। मगर बेसिकली जब भी हम इसे लगाते हैं वैसे पेज के अंदर तो इसको हम डायनामिकली शो करते हैं, तो वो कहीं कॉर्नर पे शो होता है पेज के, जैसे टॉप पे, राइट पे या बिल्कुल बॉटम पे। तो अभी मैं इसको आपको कंटेनर से बाहर निकाल के दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, जितना भी मैंने ये सारा टोस्ट का कोड किया था इसको मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ और इसको मैं डिव से बाहर डाल देता हूँ। ये देखिए, अब मैं यहाँ पर फाइल को सेव करके आपको एक बार चेक करा देता हूँ। मैं यहाँ पर आया और मैंने पेज को रिफ्रेश किया। ये देखिए, ये यहाँ पर शो क्यों हो रहा है? एक्चुअल में यहाँ पर जो कंटेनर था वो यहाँ पे क्लोज हुआ, तो उसके बाद ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे शो होने लग गया। अब इसको मैं बेसिकली टॉप पे दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे लेफ्ट पे या टॉप राइट में। तो उसके लिए मेरे को यहाँ पे क्या करना है, इसको पोजीशन देनी पड़ेगी। तो इसको डिस्प्ले जब भी करना होता है तो इसमें यहाँ पर हम पोजीशन वगैरह अपनी खुद की लगानी पड़ती है कि कहाँ पर इसको एक्चुअल में आप डिस्प्ले करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं अभी इनलाइन स्टाइल ही लगा रहा हूँ और यहाँ पर मैं css की प्रॉपर्टी यूज़ करूँगा पोजीशन और इसकी वैल्यू एब्सोल्यूट। और उसी के साथ मैं यहाँ पर मेरे को ये भी बताना है कि कहाँ पे शो करना है। तो मैं टॉप पे शो कर रहा हूँ इसे, टॉप से मैं ले लेता हूँ जैसे ट्वेंटी पिक्सल और लेफ्ट से भी ट्वेंटी पिक्सल। ये देखिए, तो ये इसकी स्टाइलिंग होगी, मतलब कि इसकी पोजीशनिंग कहाँ पे रखना है इसे। यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ आकर पेज को रिफ्रेश। ये देखिए, मैं इसको बंद करता हूँ तो ये बंद भी हो जाएगा। पेज को रिफ्रेश करता हूँ, ये देखिए, तो मैं इसको कहीं पर भी प्लेस कर सकता हूँ, राइट साइड में, बॉटम पे, लेफ्ट राइट बॉटम पे। अब इसकी और थोड़ा सा स्टाइलिंग की तरफ देखिए, यहाँ पर जो इसका हेडर है और इसकी जो बॉडी का पार्ट है दोनों ही वाइट है। मगर यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन होती है कि अगर जैसे ही बॉडी का रंग, मतलब कि जहाँ पर भी आपका ये टोस्ट डिस्प्ले हो रहा है उसका अगर बैकग्राउंड कलर डार्क होगा तो यहाँ पर इसके थोड़े से कलर्स में चेंजेस हो जाते हैं अपने आप। मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो देखिए, जैसे ये हमारा टोस्ट है बॉडी टैग के अंदर ही आ रहा है बेसिकली, और यहाँ पर मैं बॉडी टैग के अंदर इसका बैकग्राउंड कलर ब्लैक कर देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर मैंने ब्लैक कलर डाल दिया। यहाँ पर ब्लैक कलर डालना बेसिकली कोई ज़रूरी नहीं है, आप यहाँ पर कोई भी डार्क शेड भी ले सकते हैं। तो ये ऑटोमेटिकली जो टोस्ट का कलर होगा वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। मैं आपको चेंज करके दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए, यहाँ पर जो इसका बॉडी पार्ट है इसमें लाइट सा ग्रे आ चुका है, जिसे काफ़ी अट्रैक्टिव भी लग रहा है ये। अब इसके अंदर मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी हम मल्टीपल स्टैकिंग भी कर सकते हैं। स्टैकिंग का मेरा मतलब है कि अगर हमने एक ही पेज के अंदर मल्टीपल टोस्ट दिखाने हो वो भी हम यहाँ पे शो कर सकते हैं। मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो देखिए, उसके लिए मुझे कुछ नहीं करना, मैं इसी टोस्ट को कॉपी कर लेता हूँ और इसी के नीचे यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए, दो टोस्ट हो चुके हैं। आप लैंग्वेज वगैरह जो भी बॉडी की चेंज करना चाहते हैं वो कर सकते हैं।
और जैसा भी टाइटल रखना चाहते हैं इसके हेडर में वो रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने दोनों का सेम ही रखा हुआ है। यहाँ पे मैं फाइल को सेव करता हूँ और यहाँ आकर फाइल को रिफ्रेश। यहाँ पे एक्चुअल में हुआ क्या है, यहाँ पर जो दोनों टोस्ट हैं एक के पीछे एक आ गए हैं, क्योंकि दोनों की पोजीशन हमने सेम ही रखी हुई है। तो उसको मैं चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, जो ये पोजीशन है मैंने यहाँ पर दी थी, इसको मैं यहाँ से हटा लेता हूँ। ये देखिए, और ये स्टाइल भी हटा देता हूँ। इसी तरह मैं यहाँ से भी इसकी पोजीशन हटा देता हूँ। और सबसे पहले मैंने जो बैकग्राउंड का ब्लैक कलर दिया उसको मैं हटा रहा हूँ। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक अलग से डिव ले लेता हूँ और उसी पे ये पोजीशन दे देता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे पोजीशन दे दी और इस डिव को मैं क्लोज कहाँ करूँगा, जहाँ पर ये मेरे दोनों टोस्ट खत्म हो रहे हैं वहाँ पर। ये देखिए यहाँ देखिए इस डिव के अंदर ही हमारे जो दोनों टोस्ट हैं वो आ चुके हैं। अब मैं यहाँ पर इसकी कोई विड्थ वगैरह अगर स्पेसिफाई करना चाहूँ वो भी कर सकता हूँ। तो अभी मैं क्या करता हूँ, बस इस टोस्ट के साथ जो हमारा ऊपर वाला टोस्ट है इसमें मार्जिन बॉटम देता हूँ, ताकि जो नीचे वाला हमारा टोस्ट है वो उसके साथ चिपके मत। ये देखिए मार्जिन बॉटम थ्री। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ आकर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए यहाँ पर देखिए हमारे दोनों जो मैसेज हैं, मतलब कि टोस्ट मैसेज, वो शो होने लग गए। इसी तरह हम यहाँ पर मल्टीपल स्ट्रोक के मैसेज भी दिखा सकते हैं। अगर हम इसकी पोजीशनिंग राइट साइड में करना चाहें तो अब हमारे को यहाँ पे करना क्या है, जो मेन डिव ली है जिसपे हमने पोजीशन लगाई है, सिर्फ वहीं से इसकी पोजीशन राइट करनी है। मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो देखिए जैसे यहाँ पर पोजीशन टॉप से इतनी रहने देता हूँ और यहाँ से कर देता हूँ राइट। यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए यहाँ पर अब ये राइट साइड में आ चुके हैं। तो इस तरह मैं जहाँ पर भी जिस भी पोजीशन पे से शो करना चाहता हूँ, राइट पे, बॉटम पे, सेंटर पे, कहीं पर भी वहाँ कर सकता हूँ। अब इसके बाद हम बात करते हैं कि हमारे को बूटस्ट्रैप में टोस्ट प्लगइन के साथ कुछ मेथड्स मिलते हैं। जैसा कि अभी आप यहाँ पे देख रहे थे कि हम पेज को रिफ्रेश कर रहे हैं तभी ये टोस्ट ओपन हो रहा है, मगर मैं अगर इसे किसी बटन के क्लिक पर ओपन करना चाहता हूँ या इमेज के क्लिक पर या लिंक के क्लिक पर, तो वो सब करने के लिए हमारे को यहाँ पर मेथड्स मिलते हैं। तो ये पहले उन मेथड्स को देखते हैं। यहाँ देखिए हमारे पास तीन अलग अलग तरीके के मेथड्स हैं जो हमारे को टोस्ट प्लगइन के साथ मिलते हैं। पहला है शो, हाइड, फिर है लास्ट में डिस्पोज। देखिए अगर हम किसी बटन के क्लिक पर टोस्ट को शो करना चाहते हैं तो हम शो मेथड यूज करेंगे, अगर हाइड करना चाहते हैं तो हाइड मेथड, और एक होता है डिस्पोज मेथड। ये मेथड बेसिकली कोई मेरे को काम का नहीं लगता, अगर हम इसे कहीं पर यूज करते हैं तो इसका मतलब होता है कि टोस्ट की जो HTML हमने की हुई है वो रिमूव हो जाती है HTML के पेज से। तो ये जो ऊपर वाले दो मेथड्स हैं शो और हाइड, इनका मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ।
तो देखिए मैं यहाँ पर एडिटर में आ गया और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, अपनी कॉल क्लास के अंदर एक बटन ले लेता हूँ और इस बटन पे मैं कुछ भी लिख देता हूँ, जैसे शो, और यहाँ पर मैं बूटस्ट्रैप की क्लास भी लगा लेता हूँ इसको कलर वगैरह सेट करने के लिए। एक तो है बी टी एन और फिर ले रहा हूँ ब्लू कलर के लिए B T N hyphen primary. इसी का मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ हाइड करने के लिए और इसका रंग चेंज कर दूंगा मैं, जैसे यहाँ लिख देता हूँ डेंजर और यहाँ मैसेज भी चेंज कर रहा हूँ हाइड। अब इन दोनों बटन के क्लिक पर ही मेरे को टोस्ट को शो करना है और हाइड करना है। तो इसके लिए मेरे को यहाँ पर इसकी आईडी की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर मैं आईडी भी लगा लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने आईडी लिख लिया शो बटन। बिल्कुल इसी तरीके से मैं यहाँ पर आईडी ले लेता हूँ हाइड बटन। ये देखिए, अब पहले मैं शो बटन का यहाँ पे कोड करता हूँ ऊपर जाके। तो यहाँ पर जो ये मैंने कोड किया था इसको तो मैं रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पर सबसे पहले मेरे को जो सिलेक्टर बनाना है अपना वो है शो बटन। ये देखिए, अब इसी के क्लिक पर मैं यहाँ पर एक फंक्शन चलाऊंगा, अनोनिमस फंक्शन, कि जब भी इस बटन पे यूज़र क्लिक करे तो मुझे करना क्या है, मेरे को टोस्ट को शो करना है। तो हमारा जो टोस्ट है उस पर मैंने कोई आईडी नहीं लगाया हुआ, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये टोस्ट नाम का जो हमारा प्लगइन है। मैं नीचे वाले टोस्ट को तो रिमूव कर देता हूँ अभी, और यहाँ पर जो मेरा एक टोस्ट आ रहा है इस पर मैं एक आईडी भी लगा लेता हूँ। इसका नाम मैं रख रहा हूँ माई टोस्ट। ये देखिए, अब इसी को मेरे को शो करना है, तो यहाँ पर मेरे को इसी का सिलेक्टर बनाना है और यहाँ पे प्लगइन का नाम लिख देना है टोस्ट, और इसके अंदर हम मेथड यूज़ करेंगे जिसका नाम है शो। इसको शो करने के लिए इसी तरह मैं हाइड बटन के लिए भी कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ पे बटन का नाम है हाइड बटन, और उसके क्लिक पर मुझे करना क्या है, जो भी हमारा टोस्ट है उसको हाइड कर देना है। तो यहाँ पे मेथड है हाइड। ये देखिए, तो यहाँ पे पूरा कोड हो चुका है। मैंने यहाँ पे फाइल को सेव किया और यहाँ पे आके फाइल को रिफ्रेश, ये देखिए। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए, यहाँ पर जो हमारे टोस्ट है पहले से ही शो हो रहा है, क्योंकि हमने वहाँ पर क्लास यूज़ की है शो, उसको मेरे को हटाना पड़ेगा। तो देखिए उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जहाँ पर मैंने ये क्लास लगाई हुई है शो, इसको मेरे को रिमूव कर देना है। और इसके साथ मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जो ये हमारा ऊपर कॉल आ रहा है जिसके अंदर मैंने दोनों बटन्स को प्लेस किया हुआ है, यहाँ पर इसकी एक विड्थ दे देता हूँ। ये देखिए, और जो हमारे जो इससे ऊपर इसका पेरेंट क्लास है रो, इस पर मैं बूटस्ट्रैप की क्लास लगा देता हूँ जस्टिफाई कंटेंट सेंटर। इससे क्या होगा, जो इसके अंदर जो इसका चाइल्ड डिव आ रहा है ये सेंटर लाइन हो जाएगा हॉरिजॉन्टली। तो यहाँ पर अभी मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ आकर फाइल को रिफ्रेश, ये देखिए सेंटर हो चुका है। अब मैं यहाँ पे शो बटन पे क्लिक करता हूँ। देखिए जैसे मैंने इस बटन पे क्लिक किया था तो एक बार हमारा जो ये टोस्ट है वो ओपन हुआ था और फिर क्लोज हो गया। मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। ये देखिए, ये बिल्कुल एक सेकंड के लिए ओपन हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए जो भी हम टोस्ट ओपन करते हैं किसी इवेंट पे लगा के, तो ये एक बार ओपन होके क्लोज हो जाता है, क्योंकि इसका जस्ट पर्पस ही यही होता है कि हमारे को एक इन्फॉर्मेशन देना। हम इसको रिटेन अगर रखना चाहते हैं, मतलब कि अगर डिस्प्ले में लॉन्ग टाइम पे रखना चाहते हैं, तो इसके लिए हमारे पास यहाँ पे एक डाटा एट्रीब्यूट भी आता है। देखिए उसके लिए हमारे को यहाँ क्या करना पड़ेगा, जहाँ पे हमने क्लास लगाई है टोस्ट, यहीं पर मैं वो डाटा एट्रीब्यूट ले लेता हूँ, उसका नाम है डाटा हाइफन ऑटो हाइड। ये देखिए, और इसकी हमारे को वैल्यू के देनी है फॉल्स। इसकी दो ही वैल्यूज होती हैं, एक होती है ट्रू और एक होती है फॉल्स। बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू होती है ट्रू। अगर हमने इसको सेट कर दिया फॉल्स, इसका मतलब अब ये ऑटोमेटिकली हाइड नहीं होगा जब तक यूजर खुद इसे हाइड ना कर दे क्रॉस बटन पे क्लिक करके। यहाँ पर आया फाइल को रिफ्रेश, और ये देखिए अब हमारा जो ये टोस्ट है ये बिल्कुल ओपन है। जब तक मैं इसे क्लोज नहीं करूंगा तो ये क्लोज नहीं होगा। अब मैं यहाँ हाइड पे क्लिक करता हूँ तो ये देखिए हाइड हो गया। शो हाइड शो, मैं हाइड इधर से भी कर सकता हूँ क्रॉस बटन पे क्लिक करके, ये देखिए। और अगर मैं चाहता हूँ कि जैसे मैं यहाँ पर शो को ओपन तो कर दिया, ये ऑटोमेटिकली तीन सेकंड बाद चार सेकंड बाद अपने आप क्लोज हो जाए, तो वो भी हम कर सकते हैं। तो उसके लिए हमारे को ये वाला एट्रीब्यूट नहीं लेना डाटा ऑटो हाइड, उसके लिए हमें दूसरा एट्रीब्यूट लेना है जिसका नाम है डाटा हाइफन डिले, और इसकी जो वैल्यू है वो मिली सेकेंड्स के अंदर देनी है। देखिए जैसे मैं यहाँ पर दे रहा हूँ थ्री थाउजेंड, अब इसका मतलब है तीन सेकेंड बाद ये टोस्ट जो है ऑटोमेटिकली हाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर फाइल को रिफ्रेश, ये देखिए मैंने क्लिक किया और ये देखिए तीन सेकंड बाद ऑटोमेटिकली ये हाइड हो चुका है। मैं दोबारा दिखाता हूँ, ये देखिए तो ये ऑटोमेटिकली हाइड भी हो रहा है। अब अब इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि जैसे अभी हम ये डाटा एट्रीब्यूट यूज़ कर रहे हैं, अगर हम इनको यहाँ नहीं लिखना चाहते तो इसके लिए हमारे पास यहाँ पे जो हमें हमने प्लगइन यूज़ किया जिसका नाम है टोस्ट, उसके अंदर भी हम इन ऑप्शंस को पास कर सकते हैं। मैं आपको करके दिखाता हूँ। पहले मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और मैं ऊपर जाता हूँ जहाँ मैंने शो किया है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, हमारा यही वाला मैं एट्रीब्यूट ले लेता हूँ पूरा, और इसके अंदर मेरे को मल्टीपल ऑप्शंस अगर देनी है तो यहाँ पर मैं करली ब्रेसेस लूँगा और यहाँ पे जो मैं सबसे पहले एट्रीब्यूट यूज़ करने वाला हूँ उसका नाम है डिले, जैसा कि अभी मैंने आपको दिखाया। और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ जैसे थ्री थाउजेंड, बिल्कुल वैसी जैसे अभी हमने नीचे लिखा था। तो यहाँ पर मैंने इस फाइल को सेव किया और यहाँ आकर फाइल को रिफ्रेश मैंने क्लिक किया, ये एक साथ ही हाइड हो चुका है। मैं दोबारा क्लिक करता हूँ, ये देखिए हाइड हो रहा है। यहाँ पे हमने कुछ गड़बड़ की है, मैं एक बार देखता हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि हमें इसे यहाँ नहीं पास करना, मैं इसको यहाँ से कट कर लेता हूँ और सीधा ही जो हमारा मेन फंक्शन है उसके अंदर इसे डाल देता हूँ। ये देखिए अब यहाँ पर जो भी टोस्ट माई टोस्ट नाम का टोस्ट होगा उसकी डिफ़ॉल्ट मैंने प्रॉपर्टी यहाँ पे सेट कर दी है डिले थ्री थाउजेंड मिली सेकेंड। और यहाँ पर करली ब्रेसेस भी मिस है, ये ऊपर चली गई हैं, इनको यहाँ ले आता हूँ।
ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे डाल दिया। अब मैंने फाइल को यहाँ पे सेव किया, फाइल को रिफ़्रेश, ये देखिए अब हमारा ये टोस्ट चल रहा है। तीन सेकंड बाद ये क्लोज हो गया। ये देखिए मैं दोबारा दिखाता हूँ, ये देखिए अब बिल्कुल इसी तरीके से हमारे पास और भी एट्रीब्यूट्स आते हैं। अगर आपने यहाँ पे डिले नहीं लगाना तो यहाँ पर आप ऑटो हाइड वाला फीचर भी लगा सकते हैं। जैसे मैंने अभी आपको दिखाया था डाटा हाइफन ऑटो हाइड, तो इसकी भी वैल्यू हमें फॉल्स ही रखनी है। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ के रिफ़्रेश मैंने क्लिक किया। अब जो हमारे ये टोस्ट है ये ऑटोमेटिकली हाइड नहीं होगा जब तक यूज़र इस पर क्लिक नहीं करेगा क्रॉस पे या यहाँ पर हाइड बटन पे। ये देखिए अब यहाँ पे हमारे पास एक लास्ट एट्रीब्यूट भी होता है जिसे हम कहते हैं एनिमेशन। अभी आप यहाँ पर जब देखेंगे, जब मैं शो बटन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर हल्का सा फेड इफेक्ट आता है। अगर आप नहीं चाहते कि वो फेड इफेक्ट आए तो उसके लिए हम उस एनिमेशन की प्रॉपर्टी को फॉल्स कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर गया और मैं यहाँ पर प्रॉपर्टी का नाम लेता हूँ एनिमेशन और उसकी यहाँ पर वैल्यू देता हूँ फॉल्स। इसकी दो ही वैल्यूज़ होती हैं, ट्रू या फॉल्स। बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू होती है ट्रू, मतलब कि फेड इफेक्ट लगा रहे। अब हमने इसे हटा दिया, तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ के रिफ़्रेश। अब ये देखिए झटके से ओपन हुआ, जब हाइड भी होगा तो भी झटके से, ये देखिए मतलब कि बहुत फास्ट हो रहा है। तो ये मैंने एनिमेशन को बंद कर दिया। अब लास्ट में हम देखते हैं कि टोस्ट के साथ हमारे को कुछ इवेंट्स भी मिलते हैं। वो इवेंट्स कौन कौन से हैं, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारे पास चार अलग अलग तरीके के इवेंट्स आते हैं टोस्ट प्लगइन के साथ। सबसे पहला है show dot B S dot toast. B S का यहाँ पे मतलब है बूटस्ट्रैप। एक है शोन, एक है हाइड और लास्ट में है हिडन। अब ये इवेंट जो है ट्रिगर कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूँ। जैसे ही आप टोस्ट बटन को शो करने के लिए किसी बटन पे क्लिक करेंगे या इवेंट जैसी कॉल करेंगे तभी ये वाला इवेंट अपने आप ट्रिगर हो जाता है। और जैसे ही आपका जो टोस्ट है पूरी तरह शो हो जाएगा उसके बाद ये वाला इवेंट ट्रिगर करेगा। और इसके बाद है हाइड। देखिए जैसे ही आप किसी बटन पे क्लिक करेंगे टोस्ट को हाइड करने के लिए तभी ये वाला इवेंट इमीडिएटली ट्रिगर हो जाएगा। और इसके लास्ट में हिडन, जैसे आपका टोस्ट जो है कंप्लीटली हिडन हो जाएगा उसके बाद ये वाला इवेंट ट्रिगर करता है। तो आप इसके अंदर जाके कोई भी कोड कर सकते हैं। मैं आपको इनका एक एग्जांपल करके दिखाता हूँ। तो देखिए जैसे मेरे को इसी वाले टोस्ट पे, मतलब कि जिस पे मैंने आईडी लगाया माई टोस्ट, इसी पे इवेंट ऐड करना है। तो मैं क्या करूँगा, मैं इसी के नीचे इसका कोड कर लेता हूँ। पहले मैंने सिलेक्टर बना लिया और इस पे मेरे को इवेंट ऐड करना है, तो इसके लिए मैं यहाँ पर jQuery का मेथड यूज़ करूँगा ऑन, और उसके अंदर दो ही पैरामीटर्स होते हैं। एक होता है इवेंट का नाम, तो जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ show dot B S dot toast, ये देखिए इवेंट का नाम हो गया। इसके बाद जब भी ये इवेंट ट्रिगर हो तो इसके अंदर कोड कौन सा करना है उसके लिए मैं यहाँ पर एक अनोनिमस फंक्शन बना लेता हूँ और इसके अंदर आकर जस्ट मैं एक अलर्ट लगा देता हूँ। आप वैसे कोई भी कोड कर सकते हैं, जैसे आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ कि इस तरह हमारा ये इवेंट ट्रिगर करता है। अब मैं बिल्कुल ऐसे ही एक दूसरा इवेंट लगा लेता हूँ जिसका नाम मैं रख रहा हूँ यहाँ पे हाइड, और यहाँ पे भी लिख देता हूँ हाइड। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पे आके फाइल को रिफ्रेश। अब देखिए जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा, हमारा जो टोस्ट है उसके शो होने से पहले ही हमारे पास यहाँ पे इवेंट ट्रिगर हो जाएगा शो नाम का। ये देखिए अभी शो नहीं हुआ हमारा यहाँ पर टोस्ट, मगर यहाँ पर इवेंट ट्रिगर हो चुका है शो नाम का। उसके बाद देखिए ये शो हुआ, और बिल्कुल ऐसी अगर मैं हाइड पे क्लिक करूँगा, हमारा जो ये टोस्ट है इसके हाइड होने से पहले ही हमारा इवेंट ट्रिगर हो जाएगा हाइड। ये देखिए अभी ये हाइड भी नहीं हुआ तो ये ट्रिगर हो गया, और इसके बाद ये हाइड हुआ। बिल्कुल ऐसे आते हैं शोन और हिडन। ये देखिए अब शोन जो हमारा यहाँ पर इवेंट है ये कब ट्रिगर होगा, जब हमारा जो टोस्ट है बिल्कुल शो हो जाएगा उसके बाद में, और हिडन तब हमारा ट्रिगर होगा जब हमारा जो टोस्ट है बिल्कुल हाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया, यहाँ पर मैं मैसेज भी चेंज कर देता हूँ शोन और हिडन। यहाँ पर आया फाइल को रिफ्रेश। अब देखिए जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर HTML आ चुकी है, मगर अभी यहाँ दिख नहीं रही, बिल्कुल इसी के साथ शो हो जाएगी। ये देखिए, और ऐसी हाइड है, जब ये बिल्कुल हाइड हो जाएगा तब ट्रिगर होगा हमारा इवेंट हिडन। ये देखिए मैं यहाँ पर आपको कंसोल में भी एक बार चेक करा देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर प्रेस किया F12 और यहाँ पर मैं इवेंट पे गया, तो देखिए ये हमारा टोस्ट है। मैं अभी शो पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर शो आ चुका है, मतलब कि ये शो हो चुका है मगर अभी दिख नहीं रहा यहाँ पे जब तक मैं ओके पे क्लिक नहीं करूँगा। ये देखिए, और जैसे मैं हाइड कर दूंगा तो देखिए यहाँ पर HTML hide हो चुकी है, मगर अभी भी ये दिख रहा है। वो कुछ सेकंड का फ़र्क होता है क्योंकि यहाँ पर अलर्ट आ चुका है। ये देखिए, तो यहाँ पर ये हमारा ट्यूटोरियल कंप्लीट हो चुका है। इससे नेक्स्ट वीडियो में हम सीखने वाले हैं बूटस्ट्रैप का लास्ट प्लगइन जिसका नाम है स्क्रॉल स्पाई। तो उस वीडियो को भी देखना मत भूलिए।
होप सो आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल Yahu Baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.